ये वह समय चल रहा है जब आप किसी भी खबर को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अर्थात इस समय की न्यूज़पेपर पे आप फोकस रखिए, जो भी news इधर उधर चल रही है, हालाँकि हम कवर कर देते हैं सभी ज़रूरत की चीज़ें, लेकिन फिर भी आपको चौकन्ना रखना है अपने आप को। कोई भी खबर जानी नहीं चाहिए, जो भी नज़र के सामने आए उसको बस, अब चूँकि ज़्यादा ऐसा भी नहीं कसरत करने की आवश्यकता पड़े, एक दो महीने बाद, दो महीने बाद आपकी परीक्षा है, तो इसलिए ये समय चौकन्ना रहने का है। काफ़ी अलर्ट रहिए, सभी खबरों को चाहे जहाँ से मिले आप ग्रहण करते रहिए। बाकी सारी महत्वपूर्ण चीज़ें तो मैं आपको बता ही देता हूँ, ये वीडियो ही पर्याप्त रहेगी। 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया जाता है। 2003 से इसको मनाने की शुरुआत हुई थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक कन्वेंशन अपनाया था 2003 में, 31 अक्टूबर 2003 में भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन इसको बोलते हैं। इसको कब अपनाया गया था ये डेट याद रखिएगा। इस वर्ष की जो थीम है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस की, वो है यूएन सीएससी एट 20, अर्थात संयुक्त राष्ट्र convention on convention at corruption at 20, 20 मतलब 20 वर्ष हो गए हैं 2003 में चूंकि ये कन्वेंशन अपनाया गया था, तो ये 20वां वर्ष है उसका 2023, इसलिए ये थीम रखी गई है UN CSC at 20 uniting the world against corruption. 10 दिसंबर को भी महत्वपूर्ण दिवस होता है अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस। दो उन्नीस सौ अड़तालीस से वैसे तो इसकी शुरुआत मानी जाती है जब संयुक्त राष्ट्र द्वारा 10 दिसंबर 1948 को मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा को अपनाया गया था, इसीलिए इस डेट को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। लेकिन औपचारिक जो शुरुआत हुई थी इसकी हुई थी 1950 से, ठीक है, 10 दिसंबर 1950 से। 2023 की जो थीम है सभी के लिए स्वतंत्रता, समानता तथा न्याय, freedom, equality and justice for all, इस बार की थीम है। भारत की अगर दृष्टि से देखें तो मानवाधिकार कानून कब से लागू हुआ भारत में, तो 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे से। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ भारत में, तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसी कानून के तहत भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ था। जम्मू और कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2023 हाल ही में यह पारित किया गया संसद से। इसमें जो महत्वपूर्ण बात जानने की है, जम्मू में पहले देखिए वहां पर विधानसभा होगी, विधानसभा वाला केंद्र शासित प्रदेश होगा, ऐसा तीसरा केंद्र शासित प्रदेश होगा दिल्ली और पांडिचेरी के बाद।
तो जम्मू में पहले सैंतीस सीटें सुरक्षित की गई थी, अब तिरालीस हो जाएँगी। कश्मीर में पहले छियालीस सीटें थी, अब सैंतालीस हो जाएँगी। ठीक है, पीओके में 24 सीटें, ये सबसे महत्वपूर्ण है कि पीओके के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं। तो पीओके के लिए 24 सीटें आरक्षित की गई हैं। तो कुल सीटों की संख्या अगर विधानसभा में देखा जाए तो कितनी कर दी गई हैं? आप <clears throat> सैंतीस सॉरी तिरालीस और सैंतालीस को जोड़ लीजिए तो ये नब्बे हो जाती हैं और नब्बे और चौबीस को जोड़ लीजिए तो ये हो जाता है 114। तो 114 सीटों की विधानसभा होगी, याद रखिएगा इस चीज को। दो सीटें इसमें से कश्मीरी प्रवासियों के लिए, एक पीओके से विस्थापित लोगों के लिए और नौ एससी एसटी समुदायों के लिए आरक्षित की गई हैं। पहली बार है जब एससी एसटी समुदायों के लिए यहाँ पर विधानसभा में सीट आरक्षित की गई है। सुचित्वा थीरम परियोजना, ये किस सरकार की परियोजना है? तो ये केरल सरकार की प्लास्टिक मुक्त तटों के लिए पहल है। क्या नाम है? सुचित्वा थीरम परियोजना। कोंडोर, ये क्या है पूछेगा एप्लीके, ये क्या है कोंडोर? तो एक चिप है, क्वांटम कंप्यूटिंग चिप है या कह सकते हैं क्यूबिट चिप है, जिसको आईबीएम के द्वारा लॉन्च किया गया है। और आईबीएम के द्वारा ये पहली 1000 क्यूबिट क्षमता की चिप है जिसको कि लॉन्च किया है किसने? आईबीएम ने। क्या नाम है? कोंडोर। बारहवां एडमिरल कप एझीमाला केरल में भारतीय नौसेना एकेडमी में आयोजित हुआ, जिसमें 20 देशों ने भाग लिया और इसमें इटली ने भारत को हरा करके ये कप जीत लिया। एक प्रकार का सेलिंग रेगाटा ये अक्सर आयोजित होता है और बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है नौसेनाओं की दृष्टि से, प्रदर्शन की दृष्टि से। तो 20 देशों ने भाग लिया था। इटली पहले स्थान पर रहा, भारत इसमें दूसरे स्थान पर रहा, अर्थात उपविजेता रहा। Infinity forum 2.0 GIFT City Ahmedabad Gujarat में आयोजित हुआ। प्रधानमंत्री ने इस फोरम को संबोधित किया। वाइब्रेंट गुजरात कार्यक्रम का एक हिस्सा है ये। ग्रीन वॉयज 2025 परियोजना, ये किसकी परियोजना है पूछ सकता है, तो आईएमओ की, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन की परियोजना है। इसका उद्देश्य विकासशील देशों को ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के प्रयासों में सहायता देना है। अभी चर्चा में आया है क्योंकि भारत इसके क्रियान्वयन में अग्रणी देश के रूप में सामने आया है। इसकी घोषणा भारत सरकार ने की है। वर्ड ऑफ द ईयर 2023 अभी सभी जित, जितनी महत्वपूर्ण डिक्शनरीज हैं उन्हें जारी कर दिया है। तो यहाँ से भी प्रश्न आ सकता है, चांसेस रहते हैं। कैम्ब्रिज ने हेलुसिनेशन को, ऑक्सफोर्ड ने रिज को, मरियम वेबस्टर ने आर्थेंटिक को, ऑथेंटिक। कॉलिंस ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या एआई को, विकीपीडिया ने चैट जीपीटी को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है 2023 के लिए। पोर्ट लुइस मॉरिशस की राजधानी में कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव की छठी एनएसए स्तरीय बैठक आयोजित हुई। कहाँ पे? मॉरिशस के पोर्ट लुइस में। कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव की जो शुरुआत की थी दोस्तों 2011 में की गई थी भारत, श्रीलंका, मालदीव के द्वारा। इसकी जो एनएसए स्तरीय बैठक जो शुरुआत हुई थी 2020 से हुई थी। तो ये छठी बैठक थी एनएसए स्तरीय जो कि पोर्ट लुइस मॉरिशस में आयोजित हुई। कपड़ा मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा कहां पर देश का अब तक का सबसे बड़ा वन भारत साड़ी वाकथान का आयोजन हुआ? मुंबई में। इसके पहले सूरत में साड़ी वाकथान का भी आयोजन कपड़ा मंत्रालय ने किया था। अभी मुंबई में देश का अब तक का सबसे बड़ा वन भारत साड़ी वाकथान का आयोजन किया गया। अर्ली वार्निंग फॉर ऑल, ये किसकी पहल है, यह प्रश्न आएगा। सभी के लिए प्रारंभिक चेतावनी पहल, ये विश्व मौसम विज्ञान संगठन और जोखिम न्यूनीकरण के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यूएनडीआरआर का संयुक्त प्रोग्राम है। इसका लक्ष्य वर्ष 2027 रखा गया है। सभी के लिए प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली विकसित करने के लिए ये पहल शुरू की गई है, ताकि आपदाओं के आने से पहले प्रभावी चेतावनी प्रणाली का की स्थापना की जा सके, ताकि जान माल को जो संकट होता है, जो नुकसान होता है, उसको न्यूनतम या फिर समाप्त किया जा सके। महुआ मोइत्रा टीएमसी से लोकसभा सांसद हैं, वेस्ट बंगाल से आती हैं। इनको कैश फॉर क्वेरी मामले में लोकसभा से निष्कासित कर दिया गया है, इसकी सदस्यता से निष्कासित कर दिया गया है इनको। अग्निवन ये एकल चरण ठोस ईंधन कम दूरी की लगभग 700 से 1200 किलोमीटर मारक क्षमता है। बैलिस्टिक मिसाइल है, डीआरडीओ द्वारा विकसित। एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, जिसको व्हीलर द्वीप भी पहले कहा जाता था, उड़ीसा में स्थित है। यहाँ से इसका सफल परीक्षण किया गया। पूछ सकता है कि दिसंबर 2023 में किसका सफल परीक्षण किया, अग्नि वन, अग्नि टू, अग्नि थ्री, इस तरीके से पूछ लेगा तो अग्नि वन का परीक्षण किया है। फेडरल bank, इस bank को द बैंकर फाइनेंशियल टाइम्स के द्वारा bank ऑफ द ईयर का पुरस्कार प्रदान किया गया। किसे? फेडरल bank को। S and P global market intelligence के अनुसार दुनिया की शीर्ष चार बीमा भंडार वाली कंपनियां या शीर्ष बीमा कंपनियां कौन-कौन सी हैं? तो पहले नंबर पे एलियांज एसी है जर्मनी की, दूसरे नंबर पे चाइना लाइफ इंश्योरेंस है चीन का, तीसरे स्थान पे नेपाल लाइफ है जापान का, और चौथे स्थान पे भारत का भारतीय जीवन बीमा निगम है। एआई अलायंस, ये किसका अलायंस है? हाल ही में ये अलायंस लॉन्च किया गया मेटा जिसको फेसबुक पहले कहा जाता था, और आईबीएम, इन दोनों ने मिल करके एआई अलायंस, एआई संबंधी जितनी भी तकनीकी है इसको एक दूसरे को ट्रांसफ़र करने के लिए, एक दूसरे में समन्वय स्थापित करने के लिए मेटा और आईबीएम ने ये लॉन्च किया है। हनुक्का त्योहार ये किससे संबंधित है, हाल ही में चर्चा में रहा। तो यहूदी धर्म में रोशनी का त्योहार इसको माना जाता है, जिस तरह अपना दीपावली होता है उसी तरीके से यहूदी धर्म में रोशनी का त्योहार इसको मानते हैं, हनुक्का त्योहार को। जलवायु परिवर्तन प्रश्न इस तरह से आ सकता है, तो इनमें से कौन सा त्योहार दीपावली से मेल खाता है, तो हनुक्का त्योहार। भूमिका में नहीं, मनाने के तरीके में। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 देखिए अभी जारी नहीं हुआ है ये पूरी तरीके से। जो इस समय कोप 28 सम्मेलन हो रहा है उसमें इसको जारी किया गया, भारत को दिखाया गया कि भारत इसमें आठवें पायदान पे जो 2023 वाली रैंकिंग में था, शुरुआत में जो अप्रैल में जारी हुई थी, 2024 में भारत अर्थात 2023 में जो प्रदर्शन है उसके अनुसार भारत सातवें स्थान पे, अर्थात एक पायदान का इसमें इजाफा भारत को हुआ है। ठीक, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस ये जो रैंकिंग जारी की जाती है जर्मन वॉच के द्वारा, तिरसठ देशों और यूरोपियन यूनियन के लिए ये जारी की गई थी पिछले वर्ष। भारत आठवें स्थान पे था पिछले वर्ष सी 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 पी आई 2023 में, जो कि 2022 के प्रदर्शन पे आधारित थी। पहले तीन स्थान पे कोई नहीं था। इस तरीके से अगर राष्ट्रों की सूची में देखें तो भारत टॉप फाइव में था, शीर्ष पाँच में था। इस बार भारत शीर्ष चार में रहेगा 2023 के प्रदर्शन के अनुसार, ऐसा यहाँ पर जर्मन वॉच ने अपनी रिपोर्ट में कहा है। लेकिन ये 2024 में रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। अभी इस रिपोर्ट की एक बात केवल सामने आई है, ठीक। और ये प्रदर्शन सूचकांक कब जारी किया गया था पहली बार? तो 2005 में पहली बार जारी किया गया था। विश्व मलेरिया रिपोर्ट 2023 WHO के द्वारा यह रिपोर्ट जारी की जाती है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा। WHO के द्वारा आपको बता दें कि मलेरिया के लिए कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसमें 2025 तक 75 प्रतिशत कमी और 2030 तक 90 प्रतिशत कमी मृत्यु दर और मलेरिया के मामलों में करने का लक्ष्य है। वर्ष इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में कुल दो सौ उनचास मिलियन मामले सामने आए, जो कि पिछले वर्ष से वृद्धि को दर्शाते हैं पूरे विश्व में। पंचानवे प्रतिशत मामले केवल 29 देशों से आते हैं मलेरिया के। चार देश ऐसे हैं जो 50 प्रतिशत तक जिम्मेदार हैं मलेरिया के लिए। कौन-कौन? पहले स्थान पे नाइजीरिया 27 प्रतिशत जिम्मेदार है, दूसरे पे कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य जो कि 12 प्रतिशत मलेरिया के लिए जिम्मेदार है, तीसरे स्थान में युगांडा आता है 5 प्रतिशत के लिए जिम्मेदार है, और मोजाम्बिक 4 प्रतिशत के लिए जिम्मेदार है। चारों ही अफ्रीकी देश हैं। तो अफ्रीका की स्थिति सबसे खराब है मलेरिया के मामले में। दक्षिण पूर्व एशिया में देखें तो भारत की स्थिति सबसे खराब है, छाछठ प्रतिशत मामले अकेले भारत में आते हैं दक्षिण पूर्व एशिया में।
आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम, ये जो आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम है दोस्तों 7 जनवरी 2023 को शुरू किया गया था। बाद में बजट 2023-24 में वित्त मंत्री के द्वारा बड़े कार्यक्रम करे, के, के रूप में इसको घोषित किया गया था। देश भर के 500 ब्लॉकों का, जो कि बहुत पिछड़े रह गए हैं संतुलित क्षेत्रीय विकास की राह में, उनके विकास के लिए शुरू की गई योजना है। ठीक वैसे ही जैसे आकांक्षी जिला कार्यक्रम शुरू की गई थी देश के 112 जिलों में। तो आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम जिसको एबीपी कहते हैं, आकांक्षी डिस्ट्रिक्ट कार्यक्रम या जिला कार्यक्रम जिसको एडीपी के नाम से भी जाना जाता है, मशहूर है। तिमाही आधार पे डेल्टा रैंकिंग इसकी जारी होगी। तो इस रूप में नीति आयोग ने पहली डेल्टा रैंकिंग इसकी जारी कर दी है। इसकी बात हम बाद में करेंगे, पहले हम आपको बता दें कि 27 राज्य और 4 यूटीज, कुल 31 राज्य केंद्र शासित प्रदेशों के तीन सौ उनतीस जिलों के 500 पिछड़े ब्लॉकों को इसमें शामिल किया गया है। 500 ये पिछड़े ब्लॉक जो हैं ये बहुत पिछड़े हैं, संतुलित क्षेत्रीय विकास की राह में अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा यहाँ पर इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर के सारी सुविधाओं का अभाव अभी तक है। ठीक है, एकदम वो आज़ादी वाले समय में जी रहे हैं, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। नीति आयोग ने जो एबीपी की पहली डेटा रैंकिंग जारी की है आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम की, तिरियानी कुमरम भीम जो ब्लॉक है आसिफाबाद जिला तेलंगाना का, इसको शीर्ष स्थान मिला है, पहला स्थान मिला है। कौशाम्बी ब्लॉक जो कि कौशाम्बी जिला का है, इलाहाबाद के पास कौशाम्बी जिला है उत्तर प्रदेश का, इसको दूसरा स्थान मिला है। याद करिएगा। ब्लॉकों को भौगोलिक दृष्टि से भी रैंकिंग प्रदान की गई है। इसमें ब्लॉकों को कुल 500 ब्लॉक हैं, इनको छह जोनों में विभाजित किया गया है। प्रत्येक जोन से दो ब्लॉकों को शीर्ष जो रहे हैं उनको रैंकिंग दी गई है। जोन वन में पहाड़ी, पूर्वोत्तर और द्वीपीय राज्य शामिल हैं, जिसमें अमरी ब्लॉक इस असम का इसको पहला स्थान, नगोपा ब्लॉक मिजोरम का इसको दूसरा स्थान दिया गया है। जोन टू में उत्तरी राज्य शामिल हैं, इसमें हरैया पहले स्थान पे है बस्ती जिला उत्तर प्रदेश का, और दूसरे स्थान पे बिरनो ब्लॉक है गाजीपुर जिला उत्तर प्रदेश का। जोन थ्री में दक्षिणी भारत के राज्य शामिल हैं, इसमें मस्की कर्नाटक रायचूर जिला, दूसरे स्थान पे नारनूर आदिलाबाद तेलंगाना। जोन फोर में पश्चिमी भारत के राज्य शामिल हैं, जिसमें सिरोंचा ब्लॉक गढ़चिरौली जिला महाराष्ट्र का, और अहेरी ब्लॉक ये भी गढ़चिरौली जिले का ही है, महाराष्ट्र का, दूसरे स्थान पे है।
जोन फाइव मध्य भारत मध्य भारत के राज्य शामिल हैं, जिसमें तिरला जिला सॉरी, तिरला ब्लॉक धार जिला मध्य प्रदेश का पहले स्थान पे है। पाट ये ब्लॉक बड़वानी जिला मध्य प्रदेश का है, दूसरे स्थान पे है। जोन सिक्स में पूर्वी भारत के राज्य शामिल हैं, जिसमें आंदर ब्लॉक सिवान ज़िले का, जो कि बिहार का है, पहले स्थान पे है। रामगढ़ ब्लॉक दुमका जिला झारखंड का है, दूसरे स्थान पे है। आपको बता दें कि इसी के साथ मासिक आधार पर जारी की जाने वाली डेल्टा रैंकिंग आकांक्षी जिला कार्यक्रम की ये भी जारी की गई। अक्टूबर 2023 के लिए रायगढ़ उड़ीसा का पहले स्थान पे है और जमुई जिला बिहार का दूसरे स्थान पे है। तो आकांक्षी जिला कार्यक्रम प्रत्येक महीने, आकांक्षी आकांक्षी जिला कार्यक्रम की डेल्टा रैंकिंग प्रत्येक महीने और आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम की डेल्टा रैंकिंग हर तिमाही जारी की जाएगी, ये ध्यान रखिएगा। ये डेल्टा रैंकिंग क्या होती है? तो जो भी ज़िले या जो भी ब्लॉक इसमें शामिल हैं, उन्होंने कैसा प्रदर्शन किया है तो प्रदर्शन के आधार पर इनको रैंकिंग दी जाती है। इस तरीके से एक अच्छा प्रतिस्पर्धी माहौल तैयार किया जाता है ताकि ब्लॉक और जो ज़िले के प्रशासन है, वो अपने ज़िले या ब्लॉकों को आगे ले जाएँ। सरकार की जो राशि मिलती है खर्च करने के लिए योजनाओं में, उसके लिए प्रेरित हों और अच्छे से विकास हो सके। ठीक है, इससे राज्यों को, इसके साथ जिलों को, चाहे फिर ब्लॉक हो, सभी प्रशासन को प्रेरणा मिलती है। एडीपी व एबीपी के लिए, दोनों ही कार्यक्रमों के लिए वॉल ऑफ़ फेम की शुरुआत भी नीति आयोग द्वारा की गई है। इस वॉल ऑफ़ फेम में जो शीर्ष रैंकर ज़िले, राज्य और जो ब्लॉक रहेंगे, इनको यहाँ पर दर्शाया जाएगा। दो तक विकसित भारत बनाने की संकल्पना के एक भाग के रूप में इसकी शुरुआत की गई है। आकांक्षी जिला कार्यक्रम की भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे, जिसको जनवरी 2018 में प्रारंभ किया गया था। 28 राज्यों के 112 ज़िले इसमें सम्मिलित हैं, पहले 115 थे। रैंकिंग पाँच आयामों को मुख्यतः इसमें शामिल किया जाता है, जिसमें स्वास्थ्य व पोषण को 30 परसेंट, शिक्षा को 30 परसेंट, कृषि व जल को 20 प्रतिशत, वित्तीय समावेशन व कौशल विकास को 10 प्रतिशत, अवसंरचना इंफ्रास्ट्रक्चर को 10 परसेंट वेटेज दिया जाता है। ठीक है, ये ये प्रदर्शन देखे जाते हैं। इन प्रदर्शनों के अंतर्गत कुल उनचास केपीआईज प्रमुख प्रदर्शन संकेतक भी शामिल हैं। तो केपीआईज कितनी है? 49। ये सभी आ सकते हैं परीक्षा में आपके, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। नीति आयोग के जो कार्यक्रम है प्रमुख, जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम से संबंधित हैं, इन जिलों के विकास को प्रेरित करने से संबंधित है। कौन-कौन? सक्षम बिटिया अभियान, एनीमिया मुक्त भारत, सुरक्षित हम सुरक्षित तुम, ये सभी कार्यक्रम किसके हैं? नीति आयोग के हैं।
उत्तर प्रदेश के आठ ज़िले शामिल हैं आकांक्षी जिला कार्यक्रम में। कौन कौन? चित्रकूट, फतेहपुर, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, चंदौली और सोनभद्र। आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश के अड़सठ ब्लॉकों को सम्मिलित किया गया है, जो कि पूरे देश में 500 ब्लॉकों में अड़सठ ब्लॉक केवल उत्तर प्रदेश के हैं, सर्वाधिक हैं। दूसरे स्थान पे बिहार है इकसठ ब्लॉकों के साथ। कुल 112 आकांक्षी जिलों के 160 ब्लॉक शामिल हैं 500 जो ब्लॉक हैं उसमें। आकांक्षी जिला कार्यक्रम में सर्वाधिक ज़िले अगर देखें तो झारखंड के हैं 19 ज़िले सम्मिलित हैं। उसके बाद बिहार के हैं 12 ज़िले सम्मिलित हैं इसके। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ तीसरे स्थान पे हैं 10-10 जिलों को लेकर के। वहीं उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के आठ आठ ज़िले सम्मिलित हैं आकांक्षी जिला कार्यक्रम में। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। इन योजनाओं समझो कि महत्वपूर्ण योजनाएँ हैं नीति आयोग की, यहाँ से कोई भी प्रश्न आ सकता है। ठीक, तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।